So hello guys, welcome back to stbg and this और संदीप भैया। एंड गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रिपल MMMUT Gorakhpur के बारे में। गाइस अपने शहर का कॉलेज है और सच कहूं तो भैया गोरखपुर में तो ट्रिपल एम का नाम है, because this is the मतलब ये एक इकलौता पूर्वांचल का इंजीनियरिंग कॉलेज है। अगर आप बी एच यू को छोड़ दें तो गवर्नमेंट में, प्राइवेट में तो बहुत सारे हैं लेकिन गवर्नमेंट में यही है। दूसरा एक गोरखपुर में एक और अभी खुला है नया नया, that is, uh, D D U, Pandit Deendayal Upadhyay Gorakhpur university. लेकिन उसमें जो गवर्नमेंट, अ, जो, जो उस, अ, उसमें जो अभी इंजीनियरिंग है वो काफ़ी नई है और अभी उतना मतलब मुझे तो वर्थ it, मतलब इस टक्कर का तो बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा तुम समझ लो मेरे हिसाब से। बट खैर अभी हम ट्रिपल MMMUT Gorakhpur के बारे में बात करेंगे कि यहाँ क्या चल रहा है, स्पॉट राउंड कब होने वाला है, कितनी वैकेंट सीटें हर साल रहती हैं, इस साल क्या रहने की संभावना है, और मैंने cut off एटलीस्ट किस cut off वाले रैंक को क्या करना चाहिए, ट्रिपल MMUT में बैठना चाहिए। थोड़ा सा हम cut off को एनालाइज करेंगे। And guys you know stbg is the number 1 counselling channel, तो टेंशन मत लो, इसे देखने के बाद तुम्हें क्लियर क्लियर सब कुछ आइडिया लग जाएगा कि ट्रिपल MMUT में क्या चल रहा है। अगर मैं बात करूं तो देखो इन्होंने शुरू में शेड्यूल जो जारी किया था उसमें लगभग दो काउंसलिंग, दो स्पॉट राउंड के बारे में बताया था। जैसा एक ही टीम में दो स्पॉट राउंड की काउंसलिंग होती है और हर साल एक्सपेक्टेड भी होती है और इस साल भी एक्सपेक्टेड है कि दो स्पॉट काउंसलिंग हो। पर अभी जो इन्होंने, अ, नया नोटिस जारी किया एडिशनल राउंड का, उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही स्पॉट राउंड के बारे में मेंशन था। हो सकता है सीट बचेगा तो आगे उसके बारे में सेकंड स्पॉट के बारे में अलग से मेंशन किया जाएगा। अब अगर मैं बात करूं कि यहाँ क्या चल रहा है तो देखो अभी राउंड, अभी रिसेंटली यहाँ पर राउंड 3 का रिजल्ट आया है, राउंड 3 का रिजल्ट आया है और रिजल्ट आने के बाद से जिनका, जिनका रिजल्ट आया है वो अपना बाकी आगे का कार्यक्रम करेंगे, सीट एक्सेप्टेंस फीस देना और डॉक्यूमेंट अपलोड करना और बाकी सारी चीज़ें। उसके बाद आपका राउंड 4 का जो रिजल्ट आने वाला है ये 6 तारीख को आने वाला है और राउंड 4 के बाद फिर राउंड 5 होगा और राउंड 5 का जो रिजल्ट है 14 अगस्त को आने वाला है। अब राउंड 5 होने के बाद से ऑलमोस्ट यहाँ पर नॉर्मल काउंसलिंग खत्म हो जाती है। अब जहाँ नॉर्मल काउंसलिंग शुरू होती है, खत्म होती है, वहीं से स्पॉट काउंसलिंग शुरू होती है। और स्पॉट काउंसलिंग में फ्रेश रजिस्ट्रेशन शेड्यूल ध्यान रखिएगा, फ्रेश रजिस्ट्रेशन स्पॉट काउंसलिंग वर्ल्ड का शेड्यूल है। फ्रेश रजिस्ट्रेशन 26 अगस्त से लेके 13 सितंबर तक चलेगा। अब ये पूरा 13 सितंबर तक क्यों चलेगा? क्योंकि इनके रिफंड पॉलिसी के अनुसार, इनके रिफंड के रिफंड रिफंड पॉलिसी के अनुसार लगभग ये 11 सितंबर तक रिफंड एक्सेप्ट करेंगे और बच्चों को रिफंड देंगे। तो जिन जिनको भी एक ट्रिपल एम छोड़ के भागना होगा, जिनको यहाँ से विड्रॉल मारना होगा, वो 11 से पहले पहले क्या कर लेंगे भैया, वो अपना विड्रॉल मार लेंगे, वो अपना कॉलेज छोड़ के निकल लेंगे। तो उससे फायदा क्या होगा? उससे फायदा ये होगा कि जितनी सीटें बच जाती हैं, वो सारी क्या हो जाएंगी, स्पॉट में फिल हो जाएंगी। लेकिन अगर ऐसा हो कि रिफंड पॉलिसी बाद तक का रहता ना, तो फिर प्रॉब्लम हो जाता। <laughs> फिर प्रॉब्लम इसलिए, जैसे मान लो स्पॉट Counselling ये पहले ही करा देते हैं और बाद में भी ये दे देते हैं कि हम रिफंड का ऑप्शन दे रहे हैं, तो उसमें पता है दिक्कत हो जाता। दिक्कत क्या हो जाता? दिक्कत ये हो जाता कि बहुत सारे बच्चे यहाँ पहले एडमिशन ले लेते हैं और बाद में इनके रिफंड पॉलिसी के अकॉर्डिंग क्या करवाते हैं, रिफंड करके भाग जाते हैं, तो उस केस में सीटें काफ़ी ज़्यादा खाली रह जाती हैं। स्पॉट में कोशिश ये रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें भर दी जाएँ, मतलब जितनी Counselling के बाद जितनी सीटें बची हैं वो सब भर दी जाएँ। अब इतना ज़्यादा इन्होंने गैप इसलिए दिया है क्योंकि इन्हें पता है ट्रिपल एम का सबसे बड़ा मेन कॉम्पिटिटर कौन है, दो ही कॉलेज हैं यूपी में, आईआईटी लखनऊ और क्या आईआईटी लखनऊ और एचबीटीयू कानपुर। अब इन्हें पता है कि यहाँ के ज़्यादातर बच्चे क्या होते हैं, उधर भाग जाते हैं, तो they are trying कि भैया एक अच्छा खासा गैप दो ताकि पूरी की पूरी एचबीटीयू की Counselling खत्म हो जाए और लगभग लगभग एकेटीयू की भी Counselling खत्म हो जाए, फिर बाद में हमारी सीटें खाली ना रहे, वरना ऐसी बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। कितना स्पॉट कोई कराएगा भाई, <laughs> लिमिट है, एक स्पॉट करा लिया, दो स्पॉट करा लिया, पूरे साल तक एडमिशन ही थोड़ी कराएगा। बच्चे भाग जाते हैं, ट्रिपल एम यूटी में एडमिशन लिया, आईआईटी लखनऊ मिला, पता चला भाग गया, कहीं एनआईटी मिला, अब जैसे सीसा में बहुत सारे बच्चे भाग गए होंगे। तो this is the point. <laughs> Okay, तो ये चीज है। अब, अब, आ, इसमें स्पॉट, स्पॉट में, आ, पार्टिसिपेट करने का प्रोसेस क्या है। एक चीज और, अगर आपको ऑलरेडी सीट मिल चुकी है ना, <laughs> तो भैया आप फिजिकल रिपोर्टिंग और बाकी सारी चीज़ों के लिए तैयार रहिए डॉक्यूमेंट लेकर। आप फिजिकल रिपोर्टिंग कैसे करना है, डॉक्यूमेंट कैसे, अ, अपलोड करना है, या डॉक्यूमेंट कब लेकर जाना है, लेकर जाना है और बैलेंस फीस कितना देना है और कब देना है, इसके बारे में ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना रखा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से क्या कर लेना, चेक कर लेना, या फिर तुम खुद, अ, यूट्यूब पे सर्च कर लो triple M U T physical reporting 2024 by Sandeep vishwakarma आ जाएगा। हम बात करते हैं स्पॉट राउंड में कौन-कौन एलिजिबल है, कौन-कौन बैठ सकता है। तो देखो स्पॉट राउंड की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात की जाए तो ऑलमोस्ट हर एक बच्चा एलिजिबल है <clears throat> जिसको पहले से कोई सीट नहीं मिला है। अगर तुमको पहले से कोई सीट नहीं मिला है, अगर तुम एकेटीयू की Counselling में 2500 दे के पहले बैठे, सॉरी ट्रिपल एम की Counselling में अगर तुम 2500 रुपये पहले दे के बैठे थे तो भी आप एलिजिबल हो, <clears throat> नहीं बैठे थे तो भी आप एलिजिबल हो। आपने, आपको अगर सीट मिल गया था, आपने विड्रॉल मार लिया तो भी आप एलिजिबल हो। सिर्फ अगर आपको सीट मिल गया है, राउंड 5 में आपने एक्सेप्ट भी कर लिया है और आपने अगर विड्रॉल नहीं मारा है तो on that case you are not eligible in spot Counselling. बाकी हर केस में एलिजिबल हो, नया बच्चा पुराना बच्चा सब एलिजिबल है। अब बात करते हैं कि <laughs> प्रोसीजर क्या है। तो सबसे पहला प्रोसीजर स्टेप नंबर 1 है कि अगर आपको स्पॉट Counselling में बैठना है तो नॉर्मल राउंड में आपको सीट नहीं मिलना चाहिए, नहीं मिला होना चाहिए, या फिर अगर मिला भी होना चाहिए तो आप विड्रॉल मार लिए होने चाहिए। और दूसरा, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो स्टेप नंबर 1 रजिस्ट्रेशन है। अगर आप पहली बार ट्रिपल एम यू टी में बैठ रहे हो इस साल <laughs> तो आपको 2500 रुपये देके रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और ये रजिस्ट्रेशन आपको 26 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में करना पड़ेगा। और अगर आप ऑलरेडी हो, आप पहले से रजिस्टर कर लिए थे, इनके पांचों राउंड में बैठ गए थे और उसके बाद भी अगर आपका कुछ नहीं हुआ तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, <clears throat> और फिर भी रजिस्टर करना पड़ेगा जीरो रुपए देखिए, मतलब कोई पैसा नहीं लगेगा, लेकिन लॉगिन तो आपको करना ही पड़ेगा 26 से 13 के बीच में। उसके बाद से क्या होगा, <clears throat> पहला रजिस्टर कर लिया, रजिस्ट्रेशन करने के बाद से अभी इसकी नोटिफिकेशन आई नहीं है ऑफिशियल की कहाँ आना है कब आना है, लेकिन रजिस्टर करने के बाद से <clears throat> ये लोग वैकेंसी जारी करेंगे, वैकेंट वैकेंट सीट के बारे में बताएंगे कि कितनी सीट वैकेंट है, और जैसे ही वैकेंसी जारी करेंगे उसके साथ साथ नोटिस देंगे कि भैया इतने रुपए की डीडी लेकर आप ट्रिपल एम के इस ऑडिटोरियम में या ट्रिपल एम में इस प्लेस पर पहुंच जाइए। तो आपको क्या करना है, डीडी जरूर बनवा लेना है, बिना डीडी के काम नहीं होगा। डीडी लेके आप उस ऑफलाइन प्लेस पर पहुंच जाइए और वहीं आपका सीट एलोकेशन होगा। अब ये सुन के ना वो बच्चे बड़े गुस्सा हो गए कि भैया एक बात बताइए, अगर हमको पांचवें राउंड तक सीट मिल गई है और हम ले भी लिए हैं तो हमको स्पॉट में क्यों नहीं दिए, बैठने दिया जा रहा है, ऐसे तो हमारा नुकसान हो गया। स्पॉट में लो रैंक तक एडमिशन होता है, हम पहले सीट ले लिए हमारा नुकसान हो गया क्या? नहीं नहीं, तुम्हारा नुकसान नहीं हुआ, तुम पहले सीट ले लिए तो भी तुम्हारा फायदा हुआ। मैं बताता हूँ कैसे, <laughs> क्योंकि जब स्पॉट कराया जाता है, जैसे लास्ट ईयर जब स्पॉट हुआ था तो उससे पहले एक इंटरनल स्लाइडिंग हुई थी, इंटरनल स्लाइडिंग हुई थी, और लोग इस इंटरनल स्लाइडिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं, बट मेरा मानना है कि इसको ध्यान में रखना चाहिए। <laughs> इंटरनल स्लाइडिंग क्या होता है, जैसे मान लो सीएससी की सीटें इनके पास, IT की सीटें हैं, ईसी की सीटें हैं, इलेक्ट्रिकल की सीटें हैं, मैकेनिकल की सीटें हैं, सिविल की सीटें हैं और केमिकल की सीटें हैं। <clears throat> अब मान लो हुआ क्या, तुम लोग सा, सारे बच्चे इसी क्रम में अपना प्रेफरेंस ऑर्डर जनरली भरते भी हैं। मान लो हुआ क्या कि रिफंड पॉलिसी थी कि भैया 11 सितंबर तक जिसको जिसको रिफंड मारना है मार के चला जाए, उसका विड्रॉल मिल जाएगा, उसकी सीट कैंसिल कर दी जाएगी, उसके बाद हम विड्रॉल नहीं करेंगे, सिर्फ अगर करोगे भी तो हम सिर्फ कॉशन मनी देंगे। तो उस केस में मान लो किसी ने विड्रॉल मार लिया, अब सीएससी के मान लो दो बच्चे निकल गए, IT के चार बच्चे निकल गए, ईसी के छह बच्चे निकल गए, इलेक्ट्रिकल के दो बच्चे निकल गए, मैकेनिकल के छह बच्चे निकल गए। ऐसे बच्चे क्या कर लिए, विड्रॉल मार के भाग गए। तो हर ब्रांच में कुछ ना कुछ सीटें खाली हो गई, तो ये सीटें खाली हो गई और इन्हीं पर स्पॉट होना है। तो ये लोग ट्रिपल एम वाले बड़े चालाक हैं, ये लोग क्या करेंगे, जो सीटें खाली हैं उसमें इंटरनल स्लाइडिंग करा देंगे, क्योंकि भैया जो सिविल में है पहले उसको सिविल क्यों मिला, क्योंकि ऊपर के ब्रांचेज में सीट खाली नहीं था, जहां सीट खाली था उसी में मिला। लेकिन अब तो ऊपर सीट खाली हो गया, तो कायदे से इसको क्या करना चाहिए, ऊपर स्लाइड करा देना चाहिए। इसी को बोलते हैं इंटरनल स्लाइडिंग। ये लोग क्या करेंगे, नीचे वाले ब्रांच को ऊपर स्लाइड करा देंगे। अब मान लो जो IT में चार सीटें खाली हो गई, तो जो ईसी वाले बच्चे हैं इनमें से जिन चार बच्चों की रैंक अच्छी होगी उनको IT में भेज देंगे। सीएससी में दो सीटें खाली हो गई, तो जो IT वाले बच्चे हैं या जो भी बच्चे हैं इसमें से जिनकी सीट्स, जिनकी रैंक सबसे बेस्ट होगी उन दो बच्चों को सीएससी में भेज देंगे, तो इंटरनल स्लाइडिंग करा देंगे। और जब इंटरनल स्लाइडिंग कराएंगे ना तो ऊपर वाली सारी भर जाएंगी और नीचे वाली खाली रह जाएंगी। तो देखो हो गया कि नहीं फायदा, हो गया कि नहीं फायदा, मतलब तुम्हारा एक राउंड और हो गया जिसको हम इंटरनल स्लाइडिंग बोलते हैं। तो स्पॉट में जनरली नीचे की ही सीटें खाली रहती हैं, ऊपर वाली सीटें इंटरनल स्लाइडिंग की वजह से क्या हो जाती हैं, अच्छे से फिलअप हो जाती हैं। तो जिनको सीट मिल चुका है वो ऐसा ज़्यादा परेशान मत हो कि नहीं नहीं स्पॉट में बैठना है, स्पॉट में बैठना है, तुम्हें ऑलरेडी ये लोग फायदा दे रहे हैं। फिर तुम बोलोगे कि भैया फिर भी उसके बाद भी एक आध सीटें सी एस सी या इलेक्ट सी एस के तो खैर नहीं बचती हैं, लेकिन इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इन सब की कैसे बच जाती हैं? तो उसके पीछे का रीज़न है ना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इंटरनल स्लाइडिंग के बाद भी रिफंड मार के भाग जाते हैं, या फिर किसी का फिजिकल रिपोर्टिंग या इन सब में सीट वोट कैंसिल हो जाता है, या जो भी रीज़न रहा हो तो एक आध कभी कभी बच जाता है, अदरवाइज जनरली नहीं बचता है। लास्ट ईयर की वैकेंसी अभी मैं तुम्हें दिखाऊंगा तो क्लियर हो जाएगा। तो ये दो स्टेप है, दोनों स्टेप में से किसी को मत भूलना। पहला रजिस्ट्रेशन और दूसरा आपको क्या करना है, ट्रिपल MMUT में पहुंच जाना है। किसके साथ? डीडी के साथ, बस सिंपल। अब मैं लास्ट ईयर की वैकेंसी दिखाता हूं। लास्ट ईयर की वैकेंसी देखने के बाद तुम्हें दो चीज क्लियर हो गया होगा कि भैया स्पॉट राउंड में भी होम स्टेट कोटा और अदर स्टेट कोटा लगता है। और अच्छी बात है कि होम स्टेट से ज्यादा फायदा अदर स्टेट को होता है। अब तुम मानोगे नहीं, अगर नहीं मान रहे हो ना तो तुम ना एक बार कट ऑफ देख लो, <laughs> राउंड वन से लेके राउंड थ्री तक का भी कट ऑफ देख लो, या पिछले साल का राउंड वन से लेके राउंड फाइव तक का कट ऑफ देख लो, तुमको आइडिया लग जाएगा कि होम स्टेट को ज़्यादा फायदा हो रहा है या अदर स्टेट को। जनरली देखा जाता है कि अदर स्टेट को ज़्यादा फायदा होता है, <laughs> इनफैक्ट स्पॉट राउंड में भी ज़्यादा फायदा होता है। तो होम स्टेट और अदर स्टेट की लास्ट ईयर की वैकेंसीज हैं, जिसमें तुम देखोगे कि इलेक्ट्रिकल की सीट तो हमारे यहाँ अदर होम स्टेट वालों के लिए बची ही नहीं थी। इलेक्ट्रिकल की तो एक भी सीट नहीं बची थी, सिर्फ और सिर्फ सिविल, मैकेनिकल और केमिकल की बची थी। क्यों बची थी? You know the reason. Reason ये है इंटरनल स्लाइडिंग। और अदर स्टेट में सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और केमिकल की बची थी, इलेक्ट्रिकल की सिर्फ तीन सीटें बची थी। <laughs> तो ये पिछले साल की वैकेंसी है। अब तुम पूछोगे भैया इस साल की वैकेंसी क्यों नहीं दिखा रहे हो? क्योंकि इस साल की वैकेंसी आ ही नहीं रही है। अब वैकेंसी देखने के बाद तुम्हें एक चीज और क्लियर हो जाएगा कि देखो भैया किसी भी तरीके का जो कोटा वोटा होता है ना, जो रिजर्वेशन होता है, <laughs> जैसे ओबीसी रिजर्वेशन है ना, <laughs> OBC reservation, SC reservation, ST reservation, ये सब स्पॉट राउंड में काम नहीं करना है, करता है। स्पॉट राउंड में सिर्फ होम स्टेट और <laughs> अदर स्टेट होता है, बाकी सब कुछ ओपन टू ऑल होता है। तो जो कैटेगरी वाले लोग हैं, मैं बोलूंगा भैया तुमको <laughs> इसमें उतना ज़्यादा फायदा नहीं मिलेगा, लेकिन जो जनरल वाले लोग हैं, ईडब्ल्यूएस वाले लोग हैं, इनको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो कैटेगरी वालों भैया आप लोग पहले ही एडमिशन ले लीजिए, बाकी कैटेगरी वैटेगरी स्पॉट में नहीं लगेगी। <laughs> स्पॉट में जो सीट होता है, स्पॉट कराने का मूल उद्देश्य ही है कि जो भी सीट बचा है सबको भर दो, एक भी सीट खाली ना जाए, नुकसान ना हो, ना गवर्नमेंट का नुकसान हो, ना कॉलेज का नुकसान हो और ना बच्चों का नुकसान हो। तो एक ही मूल उद्देश्य होता है स्पॉट कराने का, और ये रीज़न है कि कैटेगरी हटा दिया जाता है। मान लो पता चले एससी एससी कैटेगरी की या एसटी एसटी कैटेगरी की पाँच सीटें हैं और एसटी वाला आया ही नहीं, तो पाँच सीटें खाली चला जाएगा। तो सीट कन्वर्जन रूल लगता है पूरा, इनका तुम रूल बुक पढ़ के समझ सकते हो। <laughs> अब बात करते हैं जो वीडियो का सबसे मेन पार्ट है कट ऑफ एनालिसिस के बारे में कि भैया स्पॉट में किस राउंड तक एडमिशन होने की पॉसिबिलिटी रहती है। वो हम जानने से पहले अभी थोड़ा सा हम ट्रेंड को समझेंगे कि इस बार <clears throat> ट्रिपल MMMUT का कट ऑफ कैसा जा रहा है पिछले साल के मुकाबले, पिछले साल से लो जा रहा है या हाई जा रहा है, मतलब पिछले साल वाले बच्चों से हमें ज़्यादा फायदा हो रहा है या कम फायदा हो रहा है। अगर मैं बात करूं पहले, अब चूंकि राउंड थ्री का कट ऑफ आ गया है तो मैं 2023 के राउंड थ्री के कट ऑफ से पहले इसको क्या कर रहा हूं, <laughs> कंपेयर कर रहा हूं। उसके बाद से हम 2023 के राउंड फाइव और इसके स्पॉट के कट ऑफ का भी एक बेसिक एनालिसिस करेंगे। तो देखो, अगर मैं देखूं तो कंप्यूटर साइंस पिछली बार राउंड थ्री में बावन हज़ार पे मिला था, इस बार राउंड थ्री में इकसठ हज़ार पे मिल गया है। <laughs> मतलब हम इस बार के बच्चों को ज़्यादा फायदा हो रहा है। आईटी पिछली बार फिफ्टी नाइन थाउजेंड पे मिला था और इस बार सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे मिल गया है। इसी पिछली बार सत्तर हज़ार तक मिला था, इस बार अट्ठासी हज़ार तक मिल गया है। आईओटी पिछली बार तिहत्तर हज़ार तक मिला था, <laughs> इस बार नब्बे हज़ार तक मिल गया है। इलेक्ट्रिकल पिछली बार नवासी हज़ार तक मिला था, इस बार एक लाख रैंक तक मिल गया है। मैकेनिकल पिछली बार एक लाख बारह हज़ार रैंक तक मिला था और राउंड थ्री में इस बार एक लाख चौंतीस हज़ार रैंक तक मिल गया है। सिविल पिछली बार एक लाख इकतीस हज़ार रैंक तक मिला था, इस बार एक लाख छियालीस हज़ार रैंक तक मिल गया है। केमिकल पिछली बार एक लाख बत्तीस हज़ार रैंक तक मिला था, इस बार एक लाख पैंतालीस हज़ार रैंक तक मिला है। मतलब 2023 की तुलना में <laughs> 2024 में काफ़ी फायदा हो रहा है। और ये फायदा इतना ज़्यादा है कि पिछली बार का पिछली बार का राउंड फाइव और इस बार का राउंड थ्री में भी राउंड थ्री जीत रहा है। मतलब राउंड फाइव से भी बढ़िया कट ऑफ गया था। देख सकते हो सीएससी पिछली बार तिरपन पे और राउंड फाइव में बंद हो गई थी, मतलब एडमिशन ही बंद हो गया था तिरपन पे, इस बार इकसठ पे राउंड थ्री में ही चला गया है। <laughs> अगर इसके राउंड फाइव की बात करेंगे ना 2024 के राउंड फाइव की, तो लगभग लगभग तुम ऐसा मान के चलो चौंसठ पैंसठ तक जा सकता है। अगर आईटी की बात करें तो पिछला इकसठ था, इस बार पचहत्तर है। इसी पिछले बार में राउंड फाइव में पचहत्तर था, इस बार अभी अठासी में है। पिछली बार ईसी आईओटी राउंड फाइव में सतहत्तर चौहत्तर पे था, इस बार अभी नब्बे पे आ गया है। <laughs> पिछली बार पंचानवे पर था, इस बार अभी एक लाख आठ हज़ार पे आ गया है। मतलब अब तुम एक बात देख सकते हो कि काफ़ी दो हज़ार पिछले बार के जो राउंड फाइव की कट ऑफ थी उससे भी ज़्यादा हमें फ़ायदा इस बार राउंड थ्री में ही हो रहा है। राउंड फाइव में तो अभी और लो जाएगा। तो समस्या क्या है कि स्पॉट में क्या होगा, तो देखो <laughs> पिछली बार से हमें इस बार ज़्यादा फायदा होगा। पिछले बार इस बार का राउंड फोर, राउंड फोर और राउंड फाइव आते आते तुम्हें कट ऑफ और ज़्यादा लो लो तुम्हें देखने को मिल जाएगा। और इस सेम केस इस बार एच बी टू में ही हुआ है। And I hope and I will pray कि तुम्हारा इस बार ए के टू में भी सेम केस हुआ। अगर ये सेम केस तुम्हारा ए के टू में भी होता है तब तो तुम्हारे बल्ले बल्ले हो जाएंगे, क्योंकि पिछले तीन सालों के ट्रेंड के अनुसार सबसे लो cut off A K to में लास्ट ईयर गया था, और अगर इस साल उससे भी लो चला जाए तो आहा आनंद ही आ जाए। बट देखते हैं क्या होता है, चूंकि ए के टू ऑलरेडी डिले हो रहा है तो मैं भी इसका तुम्हें बेहतरीन फायदा देखने को मिले। बट अगर अभी मैं बात करूं स्पॉट Counselling की, तो तुम आराम से मान के चलो सीएससी एडिशनल राउंड तक सिक्सटी लगभग लगभग ऐसा हो सकता है कि ये सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फोर तक चला जाए, और आईटी भी लगभग तुम्हारा ऐसा हो सकता है कि सेवेंटी एट तक चला जाए। ये नब्बे ईसी तो पक्का नब्बे पार जाएगा। इन अगर आईओटी की बात करें तो नाइन टू थ्री नाइन्टी फोर तक जाएगा, लगभग जितना भी जाए। अब हम बात करते हैं स्पॉट की, तो देखो लास्ट ईयर के स्पॉट के अनुसार ट्रिपल एमयूटी अपने सही टाइम पर Counselling करा लिया था, लेकिन ए के टी ने लेट कर दिया था, उसके वजह से ट्रिपल एमयूटी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो पाया, क्योंकि ए के टी बहुत ज़्यादा लेट कर दिया था। लेकिन इस साल ऐसा नहीं होगा। इस साल अभी ट्रिपल एमयूटी की जैसे ही Counselling खत्म होगी, ए के टी पीछे पीछे लग जाएगा लग जाएगा और जिस जिस बच्चों को ट्रिपल एमयूटी छोड़ के आईटी लखनऊ जाना होगा वो चले जाएंगे। और सेम केस एच बी टी में भी होगा, क्योंकि एच बी टी का एडिशनल राउंड के बाद से एच बी टी का अब सीधे स्पॉट शुरू होगा, और स्पॉट में वही काम होगा, जिनको भी ट्रिपल एमयूटी छोड़ना होगा वो छोड़ के <laughs> चले जाएंगे। और सी सैप तो पहले ही हो गया है। तो अगर मैं टेक्निकली बात करूं तो इस बार ट्रिपल एमयूटी में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा तुम्हें देखने को मिलेगा <laughs> अगर तुम स्पॉट में जा रहे हो तो। लेकिन ब्रांच वही एक्सपेक्ट करना, सिविल, मैकेनिकल, केमिकल, तीन ब्रांच में ही सीटें बचती हैं ज़्यादातर केस में। ज़्यादा से ज़्यादा बचेगा तो इलेक्ट्रिकल में बचेगा, <laughs> बाकी ईसी, सीएससी, इन आईटी, इन सब में बचना बड़ा ही रेयर होता है। अगर बचा है तो बड़ा भाग्य सौभाग्य, अदरवाइज बड़ा रेयर होता है। <clears throat> तो इन तीन बातों का तुम्हें हमेशा ध्यान रखना है। अब बात करते हैं तो देखो पिछली बार भी ढाई तीन लाख रखता, ढाई तीन लाख रैंक तक, तीन लाख रैंक तक आराम से एडमिशन हो गया था। कुछ लोगों का चार लाख रैंक तक भी एक्सपेक्टेड था, और इस बार भी तीन से चार लाख रैंक में जस्ट एडमिशन एक्सपेक्टेड है। अगर तुम ट्रिपल एमयूटी में जस्ट एंट्री मारना चाहते हो तो <laughs> तीन से चार लाख रैंक पे एडमिशन एक्सपेक्टेड है। तो I would like to suggest you कि मेरे भाई लोग, अगर आपको गेट की तैयारी करनी है या फिर आपको <laughs> ट्रिपल एमयूटी में एंट्री मारना है, ट्रिपल एमयूटी में एडमिशन लेना है, तो अगर आपकी रैंक तीन से चार लाख रैंक तक है तो आप ट्राई कर सकते हो। देखो इस स्पॉट का कभी कुछ भी नहीं बोल सकते हैं, because it's totally depends on vacancy. <laughs> और लास्ट ईयर तो वैकेंसीज खाली थी, सिविल में देख रहे हो बहुत ज़्यादा सीटें खाली थी, काफ़ी ज़्यादा सिविल की सीटें खाली थी, <laughs> मैकेनिकल में बानवे सीटें खाली थी, केमिकल में सत्तावन सीटें खाली थी। तो मतलब काफ़ी परसेंटेज वैकेंसी जो है इन तीनों ब्रांच में काफ़ी ज़्यादा है। तो इस हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो अभी मैं ये नहीं बोल सकता कि नहीं नहीं पाँच लाख तक वेट कर लो, चार लाख तक वेट कर लो मिल जाएगा, तीन लाख तक वेट कर लो, ये वैकेंसी आने के बाद ही पता चल सकती है। बट फिर भी <laughs> जो ट्रेंड बोल रहा है कि तीन से चार लाख वाले बच्चों को एक बार अप्लाई करना चाहिए, तीन लाख तक तो आराम से एडमिशन होने की संभावना है। तो this is all about triple M U T. और जिन लोगों को मिल गया भाई, many many congratulation to all of you. Gorakhpur आऊंगा तो मुलाकात होगी। और इसके अलावा जो भी मन में डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख दो, definitely I will tell you. और जिनको सीट मिल गया है भाई, पांचवा राउंड होने के बाद जो बैलेंस पेमेंट होगा, जो रिमेनिंग, अ, बैलेंस फीस होगा, प्लीज जमा कर देना टाइमली, और फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए टाइमली चले जाना। डॉक्यूमेंट क्या लगेगा उस पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं। I hope guys you are getting my point. And uh, अगर इसके अलावा किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद। Thank you so much.